ऐसे 5 आप्लिकेशन्स जो कि अगर आपके फोन में होंगे तो आपको सिर्फ पॉकेट मनी पर रिलाए नहीं करना पड़ेगा। कौन से है वो आप्स और उनकी पूरे डीटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप एक स्टूडेंट है और चाहते हैं कि अपने मंतली एक्सपेंस के लिए ममी पापा के उपर बोर्डन ना बने तो आज की वीडियो में हम आपको पांच ऐसे आप्लिकेशन्स के बारे में बताएंगे जिन से आप अपने फोन से ही कहीं से भी ओर्निंग कर सकते अगर आप अभी कॉलिज में हो और घर से मिलने वाली पॉकेट मनी आपकी एक्सपेंस के सामने बहुत छोटा सा अमाउंट लगता है तो इस वीडियो में आपको ऐसी आप्लिकेशन्स के बारे में पता चलेगा जहां से आप बीसेंट अर्निंग कर सकते हैं और एक ऐसी अप्लिकेशन भी डाउन्डोड करने की कोई विज़रत नहीं पड़ेगी और स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ हम आपको यह क्लियर कर दें कि यह विडियो स्पॉंसर्ड विडियो नहीं है हम हर अप्लिकेशन के बाद उसकी गूगल प्लेस्टोर की रिव्यूस भी स्क कर सकते हैं मतलग कि जो नोट्स आपने अपने लेक्चर में बनाए थे अपने लिए आप उनको दूसरे स्टूड़न्स को सेल कर सकते हैं या जिनको भी उन नोट्स के जरत होगी वो उसको बाइए कर सकते हैं और आपको आपका अमाउंट मिल जाएगा अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे हमने गूगल प्लेस्टोर के कुछ यहां पर भी डिस्प्लेय करें हैं यह वैब आयोएस और आंड्रोइड तीनों प्लाटफॉर्म्स पर अवेलेबल है तो कहीं से भी आप बस इसको लॉग इन करो और अपने नोट्स को सेल करो चलिए अब सेकेंड जैसे कि डेटा एंट्री और यहां पर विजबल होती है आपको करना बस इतना है कि आप लॉग इन करिए और अपने डिजायर पेमेंट अपनी अपनी अबिलिटी के हिसाब से काम को चूज कर सकते हैं और पॉकेट मानी कर सकते हैं अब आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होगे हमने गूगल प्ले स्थोर के कुछ रिव्यूज भी डिस्प्ले किये होई हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर थर्ड आप है स्कॉडर्ण स्कॉडर्ण एक और यूसफुल इंडियन एप है जो कि स्टूडेंट के लिए ओर्निंग को इजी कर देता है स्कॉडर्ण में आप स्कॉड कोईन करते हैं as a reward for completing each task और इन को आप कनवर्ट कर सकते हैं into money and transfer कर सकते हैं into your Paytm wallet स्कॉडर्ण में बड़ी-बड़ी companies जैसे कि Ola, Flipkart, Snapdeal के business tasks को छोटे-छोटे parts में divide कर दिया जाता है and users उसको complete करते हैं अब छोटे-छोटे tasks में divide करने का motto ये होता है कि tasks easily और जल्दी complete हो सके and then उससे you earn squadron coins अब इन tasks में minor से चीज include होती है जैसे कि feedback, tagging image, categorizing products अभी आप screen पर देख रहे होंगे हमने इसके Google Play Store के कुछ reviews भी display किये होया है Now moving ahead, fourth application का नाम है Lemon Off Lemon Off mainly students के लिए useful application है उन students के लिए जो part-time job search कर रहे हैं इस application में आप part-time gigs, short-term internship, work from home जैसी और भी काफी सारी चीज़े search कर सकते हैं and you will get paid accordingly In opportunities में अपने interest के चीज़ें आप search कर सकते हैं जैसे कि food, travel, blogging, marketing, content writing, photography, music, hosting, fashion, etc. में से कुछ भी related work आप धूण सकते हैं and अपनी monthly income को वड़ा सकते हैं यहाँ पर आप इसके Google के reviews भी देख सकते हैं Now fifth, एक browser है MSN browser MSN browser को आप recharge browser app भी बोल सकते हैं जिसको students अपना mobile recharge या फिर bill या data जैसे important बट छोटे expenses को cover करने में use कर सकते हैं MSN literally आपको सिरफ internet browsing करने के credits देता है जैसे आप अपने Google Chrome या फिर किसी भी browser पर internet चलाते हैं ठीक वैसे ही आप इसको भी चलाओ और अपना credit कमाओ MSN पर आप video देख सकते हैं, उसको download कर सकते हैं news पर सकते हैं, facebook use कर सकते हो, online shopping भी कर सकते हो और यह सब करने के लिए आप rewards earn कर सकते हो जिसको आप redeem कर सकते हो अपना recharge कराने के लिए अभी इस time पर आप screen पर इसके भी Google reviews देख सकते हैं Well I guess कि आपको अपने लिए pocket money earn करने का एक source आज की वीडियो से definitely मिल गया होगा यह सारी applications Google Play Store और iOS पर available है सिरफ Gig India और Lemon Off को छोड़कर यह दोनों application सिरफ Android users के लिए ही है तो go ahead and start earning your pocket money and आप Josh Money के Instagram पेज को भी follow करें उसका link आपको description में और pinch comment में मिल जाएगा फिलाल के लिए मैं आस्ता चलती हूँ आपसे फिर मुलाकात होगी अगली विडियो में Thanks for watching